नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज की क्लास में BA semester 3 drawing and painting का पूरा सिलेबस आपको विस्तार से और हिंदी में बताया जाएगा। ये सिलेबस आपका राम मनोहर लोहिया Avadh University से संबंधित है। तो चलिए फिर सिलेबस को समझ लेते हैं। और यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल रहती है, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए सेमेस्टर 3 और थर्ड सेमेस्टर में आपके दो पेपर होंगे। पहला पेपर थ्योरी का और दूसरा पेपर प्रैक्टिकल का। तो सबसे पहले हम बात करेंगे थ्योरी के पेपर की। पेपर फर्स्ट थ्योरी, कोर्स का कोड यहाँ पर दिया हुआ है और इस साइड दिया हुआ है कोर्स का टाइटल। कोर्स का टाइटल क्या है? हिस्ट्री ऑफ आर्ट, यानी कला का इतिहास। और कहाँ से कहाँ तक आपको पढ़ना है तो वो चीज़ भी दी हुई है। Pala to Pandya and Nayak period, Pala से पांड्य और नायक पीरियड तक का कला का इतिहास आपको पढ़ना है। अब आगे देखिए, यहाँ पर आपका पूरा सिलेबस यूनिट वाइज दिया हुआ है। तो पहली यूनिट है पाल मैन्युस्क्रिप्ट पेंटिंग और Jain manuscript painting, Gujarat style, अपभ्रंश शैली। तो ये चित्रकला की शैलियाँ हैं, ठीक है, चित्रकला की शैलियाँ हैं, इनके बारे में आपको पढ़ना है और ये सारी मैंने पढ़ाई हुई हैं, आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। फिर अगली यूनिट है चालुक्य पीरियड, यानी चालुक्य काल। अब इसमें आपको क्या चीज़ें पढ़नी है? Temple at Badami, Pattadakal and Aihole. आपको मंदिर पढ़ने हैं, कहाँ कहाँ के? बादामी के, पट्टाडक्कल के और आईहोल के। तो ये हो गया चालुक्य पीरियड। फिर अगली यूनिट है पल्लव पीरियड, यानी पल्लव काल। अब पल्लव काल से आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी हैं? रथ टेम्पल और शोर टेम्पल, ये दोनों मंदिर हैं, रथ मंदिर, शोर मंदिर, दोनों मैंने पढ़ाए हुए हैं। नेक्स्ट है गंगा अवतार पैनल महाबलीपुरम। महाबलीपुरम के जो रथ मंदिर हैं वहीं पर गंगा अवतार पैनल है, यानी गंगा अवतार जो भित्ति चित्र है, भित्ति चित्र है उसका नाम है गंगा अवतार। तो ये आपको पढ़ना है इसके बारे में। और कैलाशनाथ टेम्पल कांचीपुरम, कांचीपुरम का कैलाशनाथ मंदिर, इसके बारे में पढ़ना है। फिर अगली यूनिट है चोल पीरियड, यानी चोल काल। अब यहाँ से आपको क्या पढ़ना है? स्कल्पचर एंड आर्किटेक्चर, यानी चोल काल की जो मूर्ति कला है और जो स्थापत्य कला है वो आपको पढ़नी है। इसमें भी आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, तो मूर्ति कला में आपको पढ़ना है ब्रॉन्ज स्कल्पचर, यानी जो कांसे की मूर्तियां हैं उनके बारे में।
और बृहदीश्वर टेम्पल एट तंजौर, तंजौर का जो बृहदीश्वर मंदिर है उसके बारे में आपको पढ़ना है, ये मैंने पढ़ाया हुआ है। और Gangaikonda Cholapuram Airavatesvara temple at Darasuram, Darasuram के जो गंगईकोंड चोलपुरम का मंदिर है, ऐरावतेश्वर मंदिर है, इसके बारे में पढ़ना है। और कुंभेश्वर एट कुंभकोणम, ये मंदिर है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। ये नाम आपको कुछ अटपटे लग रहे होंगे क्योंकि ये सभी मंदिर कहाँ के हैं, दक्षिण भारत के हैं, ठीक है, दक्षिण भारत के हैं। तो वहाँ पर आपकी हिंदी भाषा नहीं चलती है, वहाँ चलती है तमिल, ठीक है, तो इसीलिए आपको ये नाम कुछ अटपटे से लग रहे हैं। अगली यूनिट है चंदेल पीरियड। चंदेल पीरियड यानी चंदेल वंश या फिर चंदेल काल। यहाँ से आपको क्या पढ़ना है, खजुराहो टेम्पल, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और मैंने विस्तार से आपको पढ़ाया हुआ है। खजुराहो पर मैंने शायद चार वीडियोस अपलोड की हैं, आप जाकर देख सकते हैं। फिर अगली यूनिट है कलिंगा आर्किटेक्चर, यानी जो कलिंग स्थापत्य है। कलिंग स्थापत्य का मतलब है कलिंग शैली के जो मंदिर हैं, जैसे आपका सन टेम्पल कोणार्क, कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है, लिंगराज टेम्पल भुवनेश्वर, भुवनेश्वर का जो लिंगराज मंदिर है, और जगन्नाथ टेम्पल पुरी। तो इन सभी मंदिरों के बारे में मैंने पढ़ाया हुआ है, ये भी आप जाकर चैनल पर चेक कर सकते हैं। और नेक्स्ट यूनिट है यहाँ पर, हाँ नेक्स्ट यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, Jain temple of Mount Abu. Mount Abu के जो जैन मंदिर हैं, ये भी मैंने अभी हाल ही में टॉपिक कंप्लीट किया है, आप जाकर देख सकते हैं। सभी टॉपिक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और इनमें से मैंने कुछ टॉपिक छोड़ के सारे पढ़ाए हुए हैं, एक दो टॉपिक छोड़कर सारे पढ़ाए हुए हैं, ठीक है। फिर है रणकपुर राजस्थान, यानी रणकपुर राजस्थान के जो मंदिर हैं वो आपको पढ़ने हैं। नेक्स्ट यूनिट है होयसलेश्वर टेम्पल हैलेविद, यानी हैलेविद का जो होयसलेश्वर मंदिर है इसके बारे में आपको पढ़ना है। मीनाक्षी टेम्पल मदुरई, ये भी टॉपिक मैंने हाल ही में कंप्लीट किया है। और इस्लामिक आर्किटेक्चर यानी जो मुस्लिम भवन निर्माण शैली है वो आपको पढ़नी है। तो ये आपका हो गया सिलेबस पूरा यहाँ पर कंप्लीट। अब हम बात करते हैं प्रैक्टिकल की। तो प्रैक्टिकल का सिलेबस आप देख सकते हैं यहाँ पर। बाकी प्रैक्टिकल के बारे में जो भी जानकारी है ये अगर आप अपने कॉलेज से लें तो ज़्यादा सही है। पेपर टू प्रैक्टिकल और सेमेस्टर थर्ड कोर्स का कोड यहाँ पर दिया हुआ है और इधर दिया हुआ है कोर्स का टाइटल स्टिल लाइफ। अब यहाँ पर आपका पूरा सिलेबस टॉपिक वाइज दिया हुआ है, इसे आप लोग देख लीजिएगा। और इसी के साथ आपका सिलेबस समाप्त होता है।
वीडियोस अगर आपको पसंद आई हो, आपके लिए हेल्पफुल रहती रही हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और जो आपका थ्योरी वाला सिलेबस है उसकी सारी वीडियोस आपको हमारे इसी चैनल पर मिल जाएंगी। तो आज के लिए बस यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।